रतलाम की विंध्यवासिनी कॉलोनी में दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। यहां एक महिला और उसके दो बच्चों को हत्या कर जमीन में दफना दिया गया। बदबू आई तो पड़ोसियों ने पुलिस से शिकायत की। पुलिस ने खुदाई शुरू की। मौके पर पुलिस और प्रशासन की टीम पहुंच गई है। रतलाम में दृश्यम फिल्म से भी ज्यादा बीभत्स, डरावना और रोंगटे खड़े करने वाला एक हत्याकांड सामने आया है। रविवार शाम को कनेरी रोड पर स्थित विंध्यवासिनी कॉलोनी में एक फर्श के नीचे से जो निकला उसे देखकर सभी के हाथ फूल गए। पुलिस ने एक महिला सहित 4 व 7 साल के दो बच्चों के शव बरामद किए हैं। इन बच्चों और उनकी मां को इन्हीं के पिता ने ही कुल्हाड़ी मारकर और फिर जमीन में दफना दिया। इसके बाद यह आदमी इसी घर में आराम से पिछले 2 महीने से रह भी रहा था। इस जघन्य घटना का पता तब चला जब पुलिस को परिवार के गायब होने की और हत्या की सूचना मिली। जांच में पुलिस को सनसनीखेज तथ्य दिखे तो पुलिस ने गुपचुप पूरी जांच की और फिर मकान में खुदाई की योजना बनाई। रविवार शाम करीब 6 बजे एसपी अभिषेक तिवारी के नेतृत्व में शहर के सभी थाना प्रभारी भारी संख्या में पुलिस बल के साथ फॉरेंसिक एक्सपर्ट विंध्यवासिनी कॉलोनी पहुंचे। यहां सोनू पिता राजेश तलवाड़े के मकान में घुसकर खुदाई शुरू की। जमीन के नीचे से एक नहीं 3 लाशें निकली। एक्सटेंशन रतलाम से तौफीक पठान की रिपोर्ट।